CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
जब सरकार आई जब से तब यहाँ में कोई इतना बड़ो काम ना हुआ है।
हाँ। अच्छा।
यहाँ में वह सुमित्रा आई यहाँ पर दसवीं फेर घूम गई यहाँ कोई काम ना करा हुआ है।
वो गेट बनवाने के तैयार है, हमें पता भी नहीं है कि गेट कहाँ से कहाँ तैयार हो गया।
हाँ।
हमारे हमारे गांव का ज़मीन होते हुए हमें नहीं पता था कि किस जगह तैयार हो गया वो गेट। संविधान तो बाबा साहब लिख गए हैं तो वो लिख गए हैं, बदलने की कोई कोशिश नहीं कर। चार सौ की पार की बात है, वो तो कभी वो पार कर ही नहीं सकते।
अनुच्छेद जाने कितने चेंज कर दिए हैं। अब अगर सरकार मतलब ऐसा करता रहेगी, करती रहेगी कंटिन्यू, तो एक दिन ऐसा आएगा कि ऐसा तो नहीं बिल्कुल तो ये विलुप्त नहीं हो सकता संविधान, पर मतलब ये अपने हिसाब से अनुच्छेद लगाएगी फिर।
बाबा साहब का संविधान बेकार है नहीं, वो गलत नहीं है, उसे गलत बनाया जा रहा है।
एक दिन ऐसा आएगा ना कि संविधान चेंज करने का मतलब इनका मेन मकसद है कि कास्टरिज्म को और ज़्यादा बढ़ावा देना।
ये जैसे कहते हैं कि नहीं नहीं हमने तो मुफ्त राशन दिया है, गैस सिलेंडर दिया है।
अरे कुछ नहीं, ये तो सब हमको लिए लूट लिया है सब लंग से। बिजली का बिल फ्री फ्री कराया था, अब बिजली का बिल भी रौंद रौंद के निकाल रहे हैं कि पंद्रह सौ, आठ सौ, तेरह सौ, पंद्रह सौ।
हम मायावती बहन जी को वोट देंगे और किसी को नहीं देंगे, क्योंकि हमारा वोट मान्य नहीं रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कहते हैं बाद में कि तुमने वोट नहीं दिया जीतने के बाद में, चाहे हमारा गड्ढे में जाए चाहे हमारा सफल हो।
हम्म हम्म। हम्म।
वैसे आजकल तो मुद्दा ये होते हैं जो काम काम करावेगो भाई आदमी वोट देगो।
पिछले कई सालों से अगर आप हमारे चैनल की वीडियोस को भी देखेंगे तो कई सारी ऐसी वीडियोस है, कई सारी ऐसी कहानियां हैं जिसको हमने भी कवर किया है, उस पर हमने दस्तावेज़ी या डॉक्यूमेंट्री फिल्में भी बनाई हैं, कई किस्म के न्यूज़ फीचर्स भी बनाए हैं, जहाँ पर पिछले कुछ सालों में बहुत जगह दलित समाज की ज़मीनों पर नाजायज़ कब्ज़े करने की कोशिशें की जा रही हैं, दबंगों द्वारा या कुछ लोग जो सरकार के करीब हैं उनके द्वारा। पश्चिम यूपी में ऐसी हमने बहुत सारी कहानियां हम सामने लाए हैं और उन ज़मीनों को छुड़वाने के लिए दलित समाज के कई संघर्ष भी हुए हैं। CCA में आपका स्वागत है। अभी हम बदायूं लोकसभा के मझिया गांव में हैं। ये मुख्य रूप से दलित समाज बाहुल गांव है, जाटव समाज यहाँ पर मुख्य रूप से रहते हैं। अभी हम यहाँ जो बैठे हैं ये मझिया गांव का एक बहुत बड़ा अंबेडकर पार्क है। ये लगभग चौरासी बीघे ज़मीन पर बना है। बहुत खूबसूरत पार्क है। आप लोग कभी बदायूं आएँ तो इस पार्क को भी ज़रूर देखने आएँ। बदायूं शहर से थोड़ा सा ही दूर है। कई सालों से यहाँ पर यहाँ के जाटव समाज ने इसको अच्छे से सींचा है। यहाँ पर बहुत अच्छे यहाँ पर सीढ़ियाँ भी बनाई हैं लोगों के बैठने के लिए, खेलने की जगह है, पीछे बाबा साहब की प्रतिमा है, गौतम बुद्ध की भी प्रतिमा है। लेकिन यहाँ पर भी लोगों की शिकायत है कि पिछले कुछ सालों से इस पार्क को भी कब्जाने की कोशिश की जा रही है।
ये मुद्दे बहुत ज़रूरी होते हैं, सिर्फ चुनाव के समय ही नहीं बट वैसे भी इन मुद्दों पर बातचीत करना हमारी हमेशा कोशिश रही है कि ऐसे मुद्दे आप तक लाते रहें। अभी हम मझिया गांव के कुछ लोगों के साथ बैठे हैं, ग्रामवासियों के साथ बैठे हैं और चुनावी चर्चा के साथ साथ इन मुद्दों को समझने की भी हम कोशिश करते हैं, उनको सामने उजागर करने की हम कोशिश करते हैं, क्योंकि चुनाव को इन मुद्दों से अलग रख के देखना मेरे हिसाब से बहुत गलत होगा। CCA में हमको लगता है कि यही मुद्दे हैं, ये निम्न मुद्दे हैं जिनको हर चुनाव का एक अहम हिस्सा होना चाहिए। मंदिर, मस्जिद, हिंदू, मुस्लिम, कौन आपके मंगल सूत्र लूट रहा है, ये सारे जो मुद्दे हैं शायद इन्हीं ज़मीनी मुद्दों से लोगों का मन भड़काने के लिए उठाए जाते हैं। आइए यहाँ ग्रामवासियों से बात करें, चुनाव में क्या रुझान है वो भी समझेंगे और ऐसे मुद्दों का इस चुनाव पर कितना असर होगा वो भी समझेंगे। आपसे शुरू करते हैं जी, क्या नाम हुआ आपका?
इंद्रेश।
इंद्रेश जी, आप सबसे पहले बताइए, मझिया गांव मेरे ख्याल से ज़्यादातर ये एक जाटव बाहुल गांव ही है।
जी।
इस ज़मीन पर क्या यहाँ पर दिक्कतें हो रही हैं, क्या आपके यहाँ विवाद हो रहे हैं?
हमारे यहाँ विवाद यही है कि जो लोग आते हैं मौर्य समाज, वो हमेशा अपना ही हक जताते हैं, जबकि ये पुश्तैनी जगह है काफ़ी पुरानी, लेकिन ये लोग आते हैं अपना कि गेट बनाएंगे कि यहाँ बनते रहेंगे। दो तीन बार मूर्ति भी टूटी है।
किसकी मूर्ति टूटी है?
बाबा साहब की।
अच्छा, मूर्तियाँ भी टूटी हैं।
हाँ हाँ, मूर्तियाँ भी टूटी हैं। तो हम ये चाहते हैं कि हमारी इस जगह पर कोई भी किसी प्रकार का कोई भी हक नहीं जमाए।
अच्छा, जैसे ये पार्क है, ये तो पब्लिक पार्क है, यहाँ पर तो सभी आते होंगे अलग अलग।
हाँ, सभी सभी आते हैं, हर जगह से घूमने आते हैं।
हाँ।
ये नहीं कि आते नहीं हैं, सब लोग आते हैं।
हाँ।
जैसे भी जिसका मन करता है घूमने आते हैं, घूमते हैं, टहलते हैं, चले जाते हैं।
हाँ। हाँ।
लेकिन ये और लोग आके अपना क्यों हक जमाते हैं? और ये ये चाहते हैं कि मान लो हम अपना हक जमा के हम यहाँ आके अपने मकान बना के रहें।
हाँ, बोलिए। हम्म।
ये गांव की है, आप आओगे आप भी घूमोगे, गांव आएगा गांव भी घूमेगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये ज़रूरी थोड़ी नहीं है कि आपने आए गेट बनाना शुरू कर दिया, चार लोग और आपने रख दिए मौर्य समाज के।
हम्म।
हमारे गांव में जब मौर्य समाज है ही ना, तो हम इसका क्या करें भाई।
हम्म।
हमारा गांव एक जतिया है, पूरा टोटल जाटवों का गांव है।
हम्म। तो ये बताइए, ये कब से, बहुत पहले का विवाद है या अभी कुछ साल पहले ही शुरू हुआ?
ये अभी कुछ साल पहले शुरू हुआ है, ज़्यादा लंबा नहीं हुआ है, अभी दो चार साल हुए होंगे।
हाँ। हाँ। कहाँ से प्रोत्साहन मिल रहा है ये?
ये तो सब जो BJP गठबंधन है वहाँ से मिल रहा है, और क्या BJP वाले करवा रहे हैं, और और कौन करेगा जब हमारी कोई कोई सुनवाई नहीं है।
अच्छा। हम्म।
अभी गेट बनवाया, जब दरखास्त लगाई तब गेट रोका हमारा, ना तो रोक ही ना रहा था, वो तो अपने बनाया जा रहा है कि अशोकनगर नाम से क्यों लिखवाया है गेट, मझिया नाम से होना चाहिए, बाबा नाम के, बाबा साहब के नाम से होना चाहिए गेट।
हम्म। हाँ। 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 हाँ।
ये हम लोग चाहते हैं अपने।
और हम लोग यही चाहते हैं कि हम ये मौर्य लोग क्यों छीनना चाह रहे हैं कि आओ हक जमाओ और तुम भी रहो हम भी रहें, और देश विदेश के भी आए, घूमो टहलो, पार्क भी बनी हुई है, इस हिसाब से आप चलते फिरते रहो।
हम्म। हाँ। और पब्लिक पार्क है, कोई भी आ सकता है।
हाँ, कोई भी आ सकता है यहाँ पर, मना दी किसी को भी नहीं है भाई साहब, ऐसे शामिल हो आप।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमारा कहना यही है आपसे कि ज़्यादा हमें बोलना नहीं चाहते हैं हम। और आखिर में यही होता है कि जो जैसा न्याय करना चाह रहे हैं आप लोग, हमारी जगह हमारी संपर्क यहीं पर रहे, संपत्ति ज़िंदगी भर और बच्चे भी स, और भी घूमने आएँ और भी चलें घूमें फिरें, लेकिन और कुछ नहीं।
हम्म हाँ
और जैसे और लोग आएंगे वो भी बढ़िया रहेंगे, यहाँ पर घूमते रहें।
हाँ। तो ये बताइए, ये जो ज़मीनें हैं, हम लोग भी क्योंकि जैसे पश्चिम यूपी में ही हम लोग ज़्यादा काम करते हैं, वहाँ पर हमने भी देखा है पिछले कुछ सालों में चाहे दलितों के पट्टे हों या पुश्तैनी ज़मीन भी हो इस तरह की, उस पर कब्जाने की बहुत कोशिशें हुई हैं।
हाँ
क्या आपको लग रहा है पिछले कुछ सालों से बढ़ा है या हमेशा से रहा है?
हाँ। नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ है कि कि जैसे कि दो चार दिन जो जो दो चार महीने से ये हो रहा है कि कि छीना झपटी की इधर की इधर इधर से इधर, तो वो ये
हाँ। हाँ। तो पीछे ही कुछ ही देर पहले ही शुरू हुआ है पहले।
हाँ पीछे से शुरू हुआ है, दो चार साल पहले से शुरू हुआ है कि इसके छीनो इधर की छीनो, ये ऐसा हो रहा है भाई साहब, और कुछ नहीं।
हम्म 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 हम्म
लेकिन अब ये कब्जा करना नहीं चाहिए। हम गरीब लोग अपने किसी से लड़ाई नहीं चाहते हैं, हम किसी से दंगा नहीं चाहते हैं, हम हम वो चाहते हैं कि न्याय की बात आप लोग करो और करवा दो बस।
हम्म। चलिए ये बताइए, चुनाव में इस बार वोट आप कहाँ देने की सोच रहे हैं?
हम तो सर, हम तो हमारा चाहे गड्ढा में जाए चाहे ऊपर जाए, सिर्फ हम तो हाथी पे ही देते हैं भाई साहब।
ठीक है ठीक है।
हम हाथी से अलावा किसी को नहीं देंगे।
हम्म हम्म
हम हमारा चाहे ऊपर निकल जाए चाहे नीचे आ जाए, हाथी को ही देते हैं हम, हमेशा दिए चले आए हैं हाथी को लिए।
हम्म हम्म हम्म।
और पूरी मझिया भी देगी, हम नहीं अकेले नहीं देंगे, पूरे मझिया हमारा ये एक एक राशि मझिया सब जाटवों की है, सब सब एस सी का गांव है हमारा, तो सब हम हाथी पे ही जाना है हमें।
आप कहाँ बोलिए। हम्म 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 हम्म। तो ये आ, क्योंकि मैं इसलिए भी पूछ रहा हूँ, यहाँ पर दर्शकों को भी बता दें, यहाँ पर कम से कम दो से ढाई लाख के बीच में कुछ जाटव वोट हैं, यहाँ पर काफ़ी भारी संख्या में जाटव वोट भी हैं, तो उसका भी बहुत मायने रहता है आ, बदायूं लोकसभा में। जी आपका क्या राय है, इस बार कहाँ जा रहे हैं आप चुनाव?
हम तो सर हाथी पे ही जाएंगे।
हाँ
क्यों, हम तो किसी को भी वोट डालें वो तो नाम सीधा लेते हैं कि भाई एससी का जो जाटव समाज है वो तो कि उनका तो वोट आता ही नहीं, वो तो हाथी पे ही जाते हैं सारे लोग।
आपको क्या उम्मीद है कि बहन जी आएंगी तो इंसाफ मिलेगा आप लोगों को इस चीज़ में?
इंसाफ मिलेगा क्यों नहीं, जब बहन जी आएंगी तो इंसाफ मिलेगा, मिलना चाहिए।
लेकिन बहन जी पिछले सालों में इतनी एक्टिव नहीं दिखी, जैसे पहले बहुत लोगों के बीच में भी रहती थी, संगठन जब बनाया था पूरा बामसेफ और बसपा का, उसके बाद से लेकिन पिछले कुछ सालों में कम बाहर निकलना, भाषण भी कम देना, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कम करना, अक्सर लोग सोचते हैं बहन जी, तो उस बात से क्या यहाँ पर भी लोगों को थोड़ी हताशा है कि बहन जी को जितना आना चाहिए था खास करके ऐसे मुद्दों पर उन हाँ
नहीं आना चाहिए, आना चाहिए बहन जी को तो घूमना चाहिए यहाँ पर, क्या है कि ये समझौता करना चाहिए आगे कि ऐसे बात है वैसे बात है, वो हम संभालेंगे और आ, आना चाहिए उनको लिए।
हाँ हाँ। ये बताइए, ये ज़मीन का कितनी यहाँ पर कितना संघर्ष हो रहा है, आप कब से यहाँ ज़मीन देख रहे हैं?
यहाँ तो हमें कभी बीस पच्चीस साल हो गई हम तक ये रान मारे हम तो, मगर यहाँ जो हिसाब किताब जो है ये चार पाँच साल से दस साल से ये समझो जब सरकार आई जब से तब यहाँ में कोई इतना बड़ो काम ना हुआ है।
हाँ। हाँ। हम्म हाँ। अच्छा।
यहाँ में वह सुमित्रा आई यहाँ पर दसवीं फेर घूम गई, यहाँ कोई काम ना करा हुआ है।
यहाँ पर पिछली बार भाजपा से संघमित्रा मौर्य जी यहाँ से सांसद बनी थी और इन लोग का यही कहना है कि उनके आने के बाद यहाँ पर कब्जाने की काफ़ी कोशिशें हुई हैं, लेकिन हाँ।
कोई काम ना हो और काम ही ना हो कोई कोई काम ही ना हो यहाँ।
हाँ।
जे पार्क में पार्क अगले से के अगले अगली सरकारी तो हम जो बाउंड्री बाउंड्री सब हो जो हो सो।
अखिलेश सरकार में आप कह रहे हैं बना था।
हाँ हाँ।
हाँ।
वैसे आजकल तो मुद्दा ये होते हैं जो काम काम करावेगो भाई आदमी वोट देगो।
आप लोग करते क्या हैं? मजदूरी करते हैं?
मजदूरी करते हैं।
ये बताइए दस साल जो मजदूर रहे हैं इस भाजपा सरकार में कैसे रहे हैं मजदूरों के लिए?
सही है हिसाब किताब अपना सही है।
हम्म। मतलब क्या मजदूरी बढ़ी है क्योंकि महंगाई भी काफ़ी बढ़ी है?
महँगी काफ़ी बड़ी है मजदूर
महंगाई बढ़ गई मजदूरी वहीं की वहीं है भैया जी।
वही है।
अच्छा।
हाँ मजदूरी वहीं की वहीं है, महंगाई बढ़ गई।
हम्म।
हाँ ये ऐसी बात है।
तो ये जैसे कहते हैं कि नहीं नहीं हमने तो मुफ्त राशन दिया है, गैस सिलेंडर दिया है।
अरे कुछ नहीं, ये तो सब हमको लिए लूट लिया है सब लंग से। हम जो जो साहब जानते सिलेंडर फ्री कर दिया है पंद्रह सौ का हो जाएगा चार दिन
हाँ।
पंद्रह सौ हो
बाद।
हाँ।
और अभी राशन मिल रहा है दो दो चार दिनों के लिए फ्री तो उस पर भी क्या कि अब डबल पैसे का मिलेगा। अभी बीस रुपये किलो अब हो जाएगा चालीस रुपये किलो।
अच्छा।
बिजली का बिल फ्री कराया था, अब बिजली का बिल भी रौंद रौंद के निकाल रहे हैं कि पंद्रह सौ, आठ सौ, तेरह सौ, पंद्रह सौ।
हाँ।
ठीक।
तो ये काम सही नहीं हो रहे हैं आजकल के ज़माने। ये सब काम, ये सब काम मोदी की तरफ़ से हो रहे हैं, हम तो साफ़ जानते हैं। वो लूट का लूट कर रहे हैं।
तो नाराज़गी है काफ़ी सरकार से। आपका क्या नाम हुआ जी?
मेरा अमन बाबू नाम, ग्राम मझिया का रहने वाला हूँ, जिला बदायूं लगता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरा कहना यह है, अभी सरकार से मैं मतलब मोदी जी के यहाँ से मेरे पास कॉल आई थी कि आप वोट किसको देंगे, तो वोट तो हम, हाँ जी जी जी, तो वोट तो हम जिसको देंगे उसको देंगे ही, ठीक है।
हम्म। हम्म। वो जो रिकॉर्डेड वाली कॉल आती है। हम्म।
वो तो हमारे मन में हमें किसे देना है।
हम्म।
पहली बात तो हम मायावती बहन जी को वोट देंगे और किसी को नहीं देंगे, क्योंकि हमारा वोट मान्य नहीं रहता है।
हम्म। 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 हम्म।
कहते हैं बाद में कि तुमने वोट नहीं दिया जीतने के बाद में, चाहे हमारा गड्ढे में जाए चाहे हमारा सफल हो, वोट तो हम मायावती को ही देंगे।
हम्म। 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 मायावती जी पर ही जाएंगे। हम्म।
ये झाड़ी है जो, ये हमारे बहुत बुजुर्ग लोगों का मतलब पहले से इस पर हक जताए बैठे हैं और हक हमारा ही रहेगा।
हम्म।
लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि जैसे ये मेरा घर है, अगर मेरा घर कोई मुझसे छीनेगा तो मुझे कैसा लगेगा? अगर आपका घर आपसे कोई छीन रहा है तो आपको कैसा लगेगा?
हम्म।
तो ये हमारा घर हमसे छीनने की कोशिश की जा रही है और हमें यहाँ से निकालने की कोशिश की जा रही है।
अमन बाबू एक चीज़ बताओ, आप नौजवान हो,
जी।
कुछ रोज़गार की स्थितियाँ कुछ बेहतर हुई पिछले दस सालों में जब से मोदी सरकार आई है या क्या है?
जी कोई रोज़गार नहीं हुआ है।
हम्म।
मेरा खुद भाई पढ़ रहा है, रेलवे में पेपर दिया था उसने, रेलवे में एक पेपर देने के बाद में उसका रिजल्ट ही नहीं आया।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरे पेपर की तो बात छोड़ो, दो पेपर होते मैंने सुना है।
हम्म।
मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं केवल नाइन्थ क्लास पास हूँ।
हम्म। हम्म।
मेरा भाई बीए कर दूसरे सब्जेक्टों से कर चुका है, एक बार कर लिया है बीए उसने।
हम्म। हम्म।
तो उसके लिए मतलब आप कह रहे हो कोई वैकेंसी खुल नहीं रही है सरकार?
कोई वैकेंसी नहीं खुली इस सरकार में। वैकेंसी अगर निकली हुई निकली नहीं है पहले वो तो, अगर निकली भी है तो गांव के बंदे तो मेरी समझ से लगने ही नहीं है, लगे ही नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म।
एससी वालों को तो कोई पूछता ही नहीं है सर,
तो कोई यहाँ पर मिला है आपके गांव में किसी को सरकारी नौकरी मिली है पिछले पाँच दस सालों में?
किसी को नहीं मिली है, किसी को सरकारी नौकरी नहीं मिली है।
किसी को भी नहीं मिली। आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम हरवंश है।
हरवंश जी, आप भी मझिया गांव से ही हैं?
हाँ।
क्या करते हैं हरवंश जी?
मैं क्या कहूँ, जो ये कह रहे वही बात मैं कह रहा हूँ।
नहीं, आप करते क्या हैं?
मैं मोटर बाइंडिंग का काम करता हूँ।
मोटर बाइंडिंग का काम करते हैं, तो मजदूरी है।
हाँ। हाँ।
तो मजदूरों के लिए आपके लिए कैसे रहे हैं दस साल?
कैसे रहें?
मतलब भाजपा सरकार में मजदूरों की ज़िंदगियां अच्छी हुई है, ख़राब हुई है, क्या हुआ है?
बेकार रही है, ख़राब।
अच्छा।
हाँ।
हम्म। अच्छा, एक चीज़ बताओ आप लोग ज़रा, ये बता आइए ज़रा, आप नौजवान भी हैं, आप लोग भी बात करें।
हाँ।
कम से कम तीन चार पाँच प्रत्याशियों ने भाजपा के इस बार इन्होंने अपने भाषणों में ये कह दिया कि हमें चार सौ पार सीटें इसलिए चाहिए ताकि हम संविधान बदल सकें। इस पर आपका क्या कहना है? इस बात से क्या एक नाराज़गी है, क्या डर है कि ये संविधान बदल सकते हैं?
संविधान की कोई कोशिश भी ना करे बदलने की,
हम्म।
हाँ।
क्योंकि संविधान तो बाबा साहब लिख गए हैं तो वो लिख गए हैं, बदलने की कोई कोशिश नहीं करे।
हम्म।
और चार सौ की पार की बात है, वो तो कभी वो पार कर ही नहीं सकते, ऐसा समझ लो।
हम्म। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम रामवीर है।
रामवीर जी, ये बताइए, संविधान को बचाना जो है वो एक तो ये है कि जो संविधान लिखा गया उसमें जो अधिकार मिले हैं सबको, उसी के साथ साथ लेकिन संविधान कहीं ना कहीं तो कमज़ोर तब होता है जब इस तरह की घटनाएं रोज़ होती हैं कि दलितों की ज़मीनें कोई कब्जाने की कोशिश कर रहा है।
कब्जाने के यही सब यही यही कब कब्जाने को या वो गेट बनवाने के तैयार है। हमें पता भी नहीं है कि गेट कहाँ से कहाँ तैयार हो गया।
हाँ।
हमारे हमारे गांव का ज़मीन होते हुए हमें नहीं पता था कि किस जगह तैयार हो गया वो गेट।
अच्छा।
जब हमने आपत्ति जताई तब वो गेट रुका, नहीं तो बन जाता वो तो पूरा।
हम्म हम्म।
ये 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 तो ये सरकार की तो जाती है कि, कि जहाँ पर हो रहा है, ये बताइए।
तो ये हम्म।
संघमित्रा मौर्य जी थी तब ये आए थे यहाँ पर, जो लोग आए थे, ठीक है, ता से पहले कोई नहीं आया था यहाँ पर।
हाँ। हाँ।
अब संघमित्रा जी चली गई और तब भी यहाँ बरकरार हैं ये लोग।
आप तो आपको लग रहा है कि उनकी वजह से उनको शय मिल रहा है कहीं?
अच्छा है, हाँ, उनकी वजह से मिल मिल रही है
मिल रही है। तो ये बताइए फिर कि वोट कहाँ देने की सोच रहे हैं आप इस
वोट। तो हमारा है, हम तो बहन जी को ही देते हैं वोट, तो बहन जी हो जाएगा क्योंकि और कोई मान्य नहीं होगा हमारा वोट।
बहन जी। हाँ हाँ।
हम तो ऐसे के हैं, जाट अब समाज से हैं, तो हम हमारा अगर दे भी देंगे, हम उन्हें खोल के देंगे तब भी नहीं माना मान माना होगा कि हमने उन्हें दिया है वोट।
चलिए और भी बात करते हैं कि आपके यहाँ पर सरकारी स्कूल भी आसपास हैं, सरकारी शिक्षा, आपके गांव में हम घूमे, बड़ी अच्छी पुस्तकालय भी बनाई है बच्चों के लिए, आप ही लोगों ने शायद, मतलब गांव की तरफ से ही बनी है, प्रधान जी ने बनवाई है।
प्रधान जी ने बनाई है वो,
तो ये बताइए कि ये जो सरकारी स्कूल यहाँ पर जो हैं आसपास, सरकारी अस्पताल, उसमें कुछ सुधार हुआ है पिछले दस सालों में?
कोई सुधार नहीं हुआ वहाँ तो।
कोई सुधार नहीं है उनमें, उनमें कोई सुधार नहीं है जी।
हम्म। कोई सुधार नहीं है। हाँ जी,
और
और बिगड़ गए।
और बिगड़ गए हैं।
जी जी।
हाँ जी, क्या नाम हुआ जी आपका?
मेरा नाम विजय प्रताप सिंह है।
हाँ।
जब से ये सरकार आई है तब से ना तो कोई काम हुआ है कुछ भी जो भी काम हुआ है बहन जी की सरकार और सपा सरकार में हुआ है उसके अलावा कोई काम नहीं हुआ है।
कोई काम ना हो भैया।
अच्छा एक चीज़ बताइए, क्योंकि पिछली बार यहाँ पर एक गठबंधन था, सपा और बसपा का गठबंधन था, तो हाथी का तो सिंबल था नहीं पिछली बार, है ना? तो पिछली बार क्या समाज के लोग तब साइकिल पर ही ज़्यादा गए थे या फूल पर भी गए थे? क्या बट गया था पिछली बार वोट?
नहीं हमारा टोटल साइकिल पे गया था।
साइकिल पर गया था। और इस बार कहाँ जाने की सोच रहे हैं सब लोग?
इस बार हमारा टोटल हाथी पे जाएगा।
हाथी पर जाएगा, ठीक है।
जी।
एक चीज़ और बताइए कि S C S T act में बदलाव हुआ था सुप्रीम कोर्ट से, जिसके बाद बहुत बड़ा एक आंदोलन हुआ था 2 अप्रैल को 2018 में, उसका यहाँ पर भी असर था कि आप लोग को ये डर रहता है कि ये जो संविधान बदलने की बात कर रहे हैं, एक ये, क्योंकि कई सारे एससी समाज से लोग ये भी बोल रहे हैं कि शायद ये संविधान बदलने के नाम पर एस सी एस टी हमारे जो मतलब बचाव के लिए जो एक्ट बना था, शोषण के खिलाफ जो एक्ट बना था, या फिर आरक्षण हो उसको ख़त्म करने की भी कई लोगों को डर है कि ये सब भी हो सकता है। ऐसा कोई डर है कि BJP ये भी करना चाह रही है, जो कह रहे हैं कि भी 400 पार आएंगी तो हम संविधान बदल देंगे?
जी।
निश्चित ऐसा हो सकता है, जब इतने संशोधन किए हैं, इतने
ये।
आइए आगे आ जाओ।
आर्टिकल इतने चेंज किए हैं, निश्चित ये हो सकता है कि संविधान मतलब जब इतने आर्टिकल उनने मतलब संशोधित कर दिए हैं, बंदी एक तरह से देखें काफ़ी संशोधित किए हैं, अगर पढ़े हैं काफ़ी लोगों ने, अनुच्छेद जाने कितने चेंज कर दिए हैं।
हाँ जी। हम्म। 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 हम्म।
अब अगर सरकार मतलब ऐसा करता रहेगी, करती रहेगी कंटिन्यू, <clears throat> तो एक दिन ऐसा आएगा कि ऐसा तो नहीं बिल्कुल तो ये विलुप्त नहीं हो सकता संविधान, पर मतलब ये अपने हिसाब से अनुच्छेद लगाएगी फिर, मतलब फिर जो लिखे गए हैं उसके अकॉर्डिंग कुछ नहीं चलेगा।
हम्म। हम्म। अच्छा एक चीज़ बताइए, आरक्षण का लाभ, क्योंकि जैसे जैसे प्राइवेटाइजेशन होता है तो प्राइवेट सेक्टर में तो, निजी क्षेत्र में तो आरक्षण का कोई सुविधा है नहीं, क्या आरक्षण का लाभ आप लोगों को लग रहा है आपकी निजी ज़िंदगियों में, क्या आपको महसूस हुआ है कि उस पर कोई एक फ़र्क दिखा है पिछले दस सालों में कि लाभ कम मिला है या कोई उसमें कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं आया है?
नहीं देखो, कहने की ऐसी बात है, आरक्षण से केवल एससी को ही और एसटी को ही लाभ नहीं मिला है।
हम्म। हम्म।
आरक्षण देखा जाए तो अब तो ओबीसी को भी मिल रहा है, ओबीसी को मिल रहा है, सब जानते ही हैं, पर यहाँ पर आरक्षण के खिलाफ मतलब काफ़ी लोग खड़े हैं और जो इनके समर्थन में है वो केवल एससी कास्ट में वो जाटव एक वो है समाज है वो खड़ा है।
बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
ओबीसी भी यहाँ भी पूर्ण रूप से ले रहा है, मतलब उसका लाभ ले रहा है वो आरक्षण का।
हम्म। हम्म। मौर्य समाज खुद ओबीसी में ही आता है।
हाँ, पर मुझे पता इस चीज़ का गर्व है और मुझे अपने समाज पे भी कि भाई मैं जाटव हूँ और मैं इस चीज़ के मतलब समर्थन में हूँ।
हाँ।
और मैं समर्थन में इसलिए हूँ क्योंकि मुझे इस चीज़ की नॉलेज है, जानकारी है कि ये कितना चेंजिंग हो रहे हैं हमारे संविधान में, ये पूरी तरह से नहीं होने चाहिए, इनको यहीं पर मतलब विराम लगा देना चाहिए। चेंज करने का तो कोई यहाँ पे महत्व ही नहीं बन रहा है।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम शिव सागर है।
शिव सागर, कितना पढ़े हैं आप?
मेरा मेरा बीएससी हो गया है और बीएड भी हो गया है, बीटीसी कर रहा हूँ प्रेजेंट में।
बीएससी हो। तो अभी बताओ, बीएससी कर लिया है, बीएड हो गया है आप, क्योंकि बहुत अच्छी बातें यहाँ पर रख रहे हैं। बाबा साहब को भी पढ़ते हैं आप?
बहुत अच्छी तरह मैं ऐसे समझ लो, मैं उनको बहुत ही मतलब तहे दिल से उनके सारे रूल्स फॉलो करता हूँ और अच्छी तरह उनको जानता भी हूँ, समझता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर यह है कि मतलब पूरी तरह मतलब केवल उनकी चीज़ों पे ध्यान देता हूँ, ना कि मैंने उनको भगवान नहीं माना है।
हम्म हम्म।
मतलब उनके जो बताए हुए रास्ते पे चलना वो सब है।
नहीं, भक्ति तो किसी की भी गलत है, उन्होंने खुद ही कहा था कि भक्ति किसी की नहीं करनी है।
हाँ।
हाँ हाँ।
नहीं नहीं, वो एक तरह से देखे जाएँ जैसे हमारे पापा हैं वैसे ही हमारे माँ बाप समान वो भी हैं।
हम्म हम्म हम्म
यह है कि वो हमें शिक्षित थे, वो हमें एक रास्ता दिखा के गए, ये हमारे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है।
हम्म हम्म हम्म।
और ऐसा सौभाग्य तो मैं तो कहता हूँ उन्होंने केवल हमारे समाज के लिए नहीं, महिलाओं महिला वर्ग के लिए तो इतना सब कुछ किया है कि मैं कहता हूँ सबसे पहले महिला वर्ग के लिए इसमें सबसे पहले कदम रखना चाहिए कि हमारा जो संविधान है इतना चेंज क्यों आ रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म।
ये सारी चीज़ें मेरे समझ से बिल्कुल, और ये हमारी सरकार है बिल्कुल ही गलत कर रही है।
बहन। हम्म।
मैं इस चीज़ के पूरी तरह से विरोध करता हूँ। फिर चाहे कोई भी सरकार हो, अगर चेंजिंग कर रही है तो मैं इसके पूरी तरह इसका अपोजिट करूँगा कि ये गलत है, बहुत ही तरह से गलत है।
आपको लग रहा है इस बार सरकार बदलेगी? ये तो 400 पार का नारा दे रहे हैं।
अब 400 पार नारे की ऐसी बात है कि
चार सौ पार का नारा ये बेईमानी का दे रहे हैं।
हम्म। लेकिन आएंगे क्या 400 पार, आपको लगता है?
बिल्कुल नहीं आएंगी चार सौ पार, बिल्कुल
बिल्कुल नहीं आएंगे।
पता है ना कि बेईमानी हम कर सकते हैं,
नहीं आएंगी।
हम्म।
बेईमानी हम कर सकते हैं।
हम्म।
बाबा साहब का संविधान बेकार है नहीं, वो गलत नहीं है, उसे गलत बनाया जा रहा है।
हम्म।
पता कैसे बनाया जा रहा है?
हम्म। हम्म।
अगर मैं कोई गैर कानूनी काम करता हूँ तो यानी कि मुझे चौकी या थाने ले जाया जाए, मेरे साथ में उसका इंसाफ हो, कानूनी कार्रवाई की जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये नहीं कि चौकी पे ले गए, हम गरीब लोग हैं, हमसे पाँच हज़ार लिए, चार हज़ार लिए, जाओ घर दबरा के भजा दिया। नहीं, हमें कानूनी तरीके से कानूनी के कार्रवाई की जाए हमारे ऊपर, चाहे मैं गलत करूं चाहे कोई और गलत करे, लेकिन ऐसा नहीं होता है।
अच्छा,
गैर कानूनी काम होते हैं हमेशा। तो बाबा साहब बाबा साहब का संविधान इसलिए गलत बताया जा रहा है, लेकिन वो गलत नहीं है।
क्योंकि कानून में तो सबको एक नज़र से ही देखा गया है।
सबको एक नज़र से देखा जाए, लेकिन नहीं देखा जाता है।
हम्म, नहीं देखा जा रहा है। ये बताइए, क्योंकि पिछले कुछ सालों में हमने हिंदू मुस्लिम की राजनीति बहुत होते हुए देखी है और उससे अलग-अलग जातियों के लोग बहुत प्रभावित हुए थे।
अभी यहाँ
मैं ये पूछ रहा हूँ क्या उसका प्रभाव, लेकिन निकल भी रहे हैं, इस बार इतना नहीं दिख रहा है असर चुनाव में, लेकिन इधर हाँ।
नहीं, मैं एक चीज़ तो निश्चित रूप से कहना चाहूँगा कि यहाँ पे मतलब कुछ मतलब कुछ हद तक देखा जाए कि कास्टरिज्म ख़त्म हुआ है।
हम्म।
देखा जाए मतलब वो बात अलग है कि ये लोग मतलब संविधान का विरोध करते हैं, पर मतलब वो चीज़ नहीं है।
हम्म।
आपसे 2014 से पहले मैंने मतलब मैं फ़िलहाल में मेरी उम्र मतलब 22 हो गई है, मतलब पहले कुछ ज़्यादा ही था, अब थोड़ा सा बदलाव तो आया है कास्टरिज्म में, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
पर यही कहना चाहूँगा कि ये एक दिन ऐसा आएगा ना कि संविधान चेंज करने का मतलब इनका मेन मकसद है कि कास्टरिज्म को और ज़्यादा बढ़ावा देना।
तो क्या वो मनुवादी व्यवस्था वापस लाना चाह रहे हैं आप?
हाँ, मेन चीज़ यही टॉपिक तो मतलब पूरी तरह पब्लिक को गुमराह किया जा रहा है।
हम्म।
अब ये लोग पता है हिंदू मुस्लिम में आपको मतलब जुटाए रहते हैं, और इसी चीज़ में पता है एक ये ऐसी चीज़ मतलब क्यूरियोसिटी बना रखी है इंसान के अंदर कि अगर कोई पढ़ा लिखा भी है तो उसके अंदर ऐसी एक आग उगल देते हैं कि तुम्हें धर्म, मेन चीज़ इंसान को धर्म दिखता है।
हम्म। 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 हम्म।
अब वो धर्म के, ये एक तरह से जो धर्म की बात करते हैं ना, धर्म में अस्सी सौ परसेंट में दो ही परसेंट ऐसे लोग होते हैं जिनको धर्म की नॉलेज हो, जिनको अच्छी तरह से मतलब धर्म क्या होता है क्या नहीं। बाकी सब लोग एक तरह से देखा है तो गधे की लाइन में चले पड़े, उनको धर्म के बारे में कुछ पता ही नहीं है धर्म क्या है क्या नहीं। वो बस पीछे से किसने बोला, बस भेड़ चाल चल दी है। धर्म की जब तक नॉलेज नहीं होगी, तुमको उसकी समझ नहीं होगी, तब तक तुम्हारा कोई फ़ायदा नहीं है धर्म के प्रति कुछ कहना। या फिर मैं धर्म के खिलाफ नहीं हूँ फ़िलहाल में, और ना मैं इसका विरोध करता हूँ। धर्म आपका अपना सबका होता है और होना भी चाहिए।
धर्म सबका अपनी जगह है, अपना निजी विश्वास है, आत्मा और परमात्मा का सबका एक निजी मिलन होता है धर्म से, लेकिन उसको राजनीति में इस्तेमाल करना और उसकी कट्टरपंथी से तो सबका हाँ।
नहीं, और मैं आपको एक बात बताऊँ, अभी सुप्रीम कोर्ट में एक वकील हैं, तो उनका फ़िलहाल मुझे अच्छी तरह से नाम नहीं पता है, तो जो हमारे मतलब BJP के जो हैं, जो नरेंद्र मोदी जी हैं, उन्होंने अभी मतलब वोट मांगने के हिसाब से मतलब धर्म का वो क्या कहते हैं, धर्म के अकॉर्डिंग उनने वोट मांगे हैं पब्लिक से। तो संविधान में ऐसा कहीं भी किसी भी अनुच्छेद में नहीं लिखा है, किसी भी आर्टिकल में नहीं लिखा है कि आप वोट मांगने के लिए अपने धर्म का मतलब प्रचार करेंगे।
प्रचार करें।
और इस चीज़ के अभी भी, और मतलब उस वकील ने इस चीज़ की भी मांग की है कि इनको मतलब नरेंद्र मोदी को छः साल के लिए इससे निष्कासित किया निष्कासित किया जाए कि आप अब ये छः साल के लिए यहाँ पर इलेक्शन नहीं लड़ सकते हैं। और बिल्कुल ऐसा होना चाहिए, क्योंकि ये संविधान का बिलु बिल्कुल ये विरोध कर रहे हैं, ऐसे प्रचार कर रहे हैं धर्म को लेकर। ये मैं इसका बिल्कुल समर्थन नहीं करता हूँ पूरी तरह।
हम्म हम्म नहीं करते हैं। धर्म के नाम पर राजनीति करना, संविधान को बदलने की बात करना कि 400 पार दीजिए ताकि संविधान बदल जाए, धर्म पर पूरी राजनीति को ले आना, इस तरह की बातें करना कि भाई अरे ये लोग अगर सत्ता में आ गए तो आपकी सारी संपत्ति लेकर मुसलमानों को दे देंगे। लेकिन सच बात आइए, आप यहाँ पर आइए, सिर्फ मझिया गांव ही नहीं, देश के बहुत सारे ऐसे गांव जहाँ पर पहले से ही यहाँ पर पिछले दस सालों में खासकर कि बहुत सारे दलितों की संपत्ति, बहुत सारे दलितों की ज़मीनों पर नाजायज़ कब्जे करने की कोशिशें की जा रही है। कई जगह सफल तरीके से नाजायज़ कब्जे हो भी गए हैं, छुटवाने के लिए भी, लेकिन बहुत बड़े संघर्ष हो रहे हैं। सच्चाई ये है कि संपत्ति तो गरीबों की और छीन छीन के, जो अगर आप यहाँ पर आके देखेंगे, गरीब मजदूरों की संपत्ति उनसे पहले से ही छीनी जा रही है, और वो कोई एक विशेष धर्म के लोग नहीं कर रहे हैं, जातिवाद के तहत कुछ दबंग जातियों के लोग ज़्यादा कर रहे हैं। संविधान बदले या ना बदले, लेकिन इस तरह के जो हमले रोज़ हो रहे हैं, यहाँ के जो हाशिए के समाज है उन पर जब रोज़ इस तरह के हमले होते हैं तो कहीं ना कहीं संविधान रोज़ उससे कमज़ोर होता ही है।
सरकारें आएंगी, सरकारें जाएंगी, पार्टियां आएंगी, पार्टियां जाएंगी, चुनाव आएंगे, चुनाव जाएंगे, लेकिन संविधान की जो एक मूल बात है समानता की, समता की, एकता की, उस पर कभी भी आंच ना आए, नहीं तो कोई भी समाज तरक्की नहीं कर पाएगा, कोई भी समाज सही तरीके से विकास नहीं कर पाएगा। CCA के साथ जुड़े रहें, चुनावी सफ़र में ऐसी खबरें आप तक आती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।